जय हिंद दोस्तों, फाइनली हम लोग आ चुके हैं interpolation और Extrapolation के सेशन के प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में, जहां पर आज पंद्रह नंबर वाला एक क्वेश्चन मैं करने वाला हूं। क्या सर ये छोटा सा क्वेश्चन पंद्रह नंबर में? जी हाँ, Interpolation Extrapolation का क्वेश्चन जब जब आया है लॉन्ग फॉर्मेट में ही आया है, और आपके पास तो शॉर्ट फॉर्मेट है ही नहीं, लॉन्ग फॉर्मेट ही है। तो पंद्रह नंबर के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन आएगा जरूर। तो आज हम लोग BINOMIAL EXPANSION METHOD से रिलेटेड एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करने वाले हैं, वो भी interpolation करने वाले हैं। इंटरपोलेट करेंगे एक वैल्यू को। अगर वीडियो अच्छा लग जाए तो लाइक करना और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना, और शेयर जरूर कर देना अपने उन दोस्तों के साथ जो इस समय statistical methods को अपने सिलेबस में पढ़ रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो वैल्यूज क्या हैं, मुझे ईयर दिए गए हैं और प्रोडक्शन दिया गया है। मेथड कौन सा लगाऊंगा ये क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा। तो चलो देखो, यहाँ ईयर है 1985, 1990, 1995, 2000, 2005। डिफरेंस देखो पांच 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 सब बराबर। जो y की वैल्यू है 100, 107, यहाँ मिसिंग, यहाँ पता नहीं, ऐसे करके। तो देखो मैंने आपको BINOMIAL EXPANSION METHOD में क्या बताया था, जब कभी x अक्षांश x सीरीज मेरी समानांतर पर होगी, बिल्कुल बराबर अंतर पर होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, बीच में कहीं फ्लक्चुएशन नहीं हुआ होगा, और उसी में किस उसी बराबर की वैल्यू में किसी वर्ष की मूल्य मुझे नहीं ज्ञात होगी, तो मैं BINOMIAL EXPANSION METHOD का यूज कर सकता हूं। जैसे मुझसे पूछ लेता वर्ष उन्नीस सौ छियासी का प्रोडक्शन बताओ, हम नहीं बता पाते इस मेथड से, फिर उसके लिए दूसरा मेथड लेना पड़ता। कौन सा, परेशान ना हो, आगे बताऊंगा, ठीक है। अगर मेरे से उन्नीस सौ छियासी का प्रोडक्शन पूछ ले, ये मेथड फेल, नहीं बता पाएगा। ये कब बताता है, कब लगता है, जब एक्स सीरीज समानांतर पर हो और उसी समान अंतर पर ही कोई y की वैल्यू अज्ञात हो, उसको ये बता देगा। तो देखो बराबर मुझे मिल गया, देखो यहां है x zero, x one, x two, x three और x four, y zero, y one, y two, y three, y four. मुझे y to की वैल्यू नहीं पता, मैं बताता हूं। और इस चैप्टर की सबसे बेहतरीन बात, क्वेश्चन लगाने के बाद 90% श्योर हो जाओगे कि मेरा आंसर सही या गलत। अन्य किसी चैप्टर में यह बात नहीं है। Correlation, regression, measures of dispersion, central tendency, skewness कहीं नहीं, इसमें है। क्या है सर बताओ तो। मेरा जो आंसर आएगा वो एक सौ सात और एक सौ सत्तावन के बीच आएगा, इससे ऊपर नहीं। मेरा आंसर interpolation कर रहा हूं ना, तो एक सौ सात और एक सौ सत्तावन के बीच मेरा आंसर आएगा। अगर इससे कम आ जाए, एक सौ सात से कम आ जाए या एक सौ सत्तावन से ज्यादा, मान लेना क्वेश्चन गलत लगा दिया। आओ बताओ सर, फॉर्मूले में रखे मान, वैल्यू कितनी पता, वाई फोर तक की पता, तो delta zero four is equal to Y four.
Minus four y three, value हो गई दो, प्लस चार तिया बारह डिवाइडेड बाई दो, छः वाई टू, छः दूना बारह और वैल्यू हो गई है तीन, तो बारह को कर दूं तो आ जाएगा माइनस का चार, चार वाई वन, वैल्यू हो गई चार, देखो एक दो तीन चार, चार एक चार और डिवाइडेड बाई एक बराबर y zero is equal to zero. कैसे बनाया जाता है पिछला वीडियो बताया है, बहुत डिटेल में बताया है, अभी तक नहीं देखा तो पहले उसको जाकर देख लो, फिर इसको देखो आके, मजा आएगा। आओ सॉल्व करते हैं, वैल्यूज में मान पुट करते हैं। तो वैल्यू देखो हमारी वाई फोर की वैल्यू क्या है, दो सौ बारह minus four into y three क्या है, one fifty seven plus six y two, वो तो है ही नहीं, minus four into y one क्या है, एक सौ सात प्लस सौ बराबर जीरो। बस सॉल्व करना शुरू करो, बहुत इजी होता है यार। दो सौ बारह माइनस सात चौक अट्ठाईस, चार पंचे बीस, दो बाईस, चार इक्कन चार और दो छः, plus six y two minus चार सत्ते अट्ठाईस, चार इक्कन चार प्लस सौ बराबर जीरो। क्या करें, बराबर ये देखो प्लस की ये वैल्यू और एक प्लस की ये वैल्यू, दोनों को जोड़ दें तो कितना हो जाएगा तीन सौ बारह माइनस, माइनस की वैल्यू कितनी छह सौ अट्ठाईस और चार सौ अट्ठाईस, दो वैल्यू माइनस की हैं, तो आठ आठ सोलह, दो दो चार, एक पाँच और छः चार दस, एक हजार छप्पन ये हो गया, प्लस सिक्स वाई टू बराबर जीरो। सिक्स वाई टू को इधर ले आओ तो minus six y two is equal to minus छः से दो जाएगा चार, इधर पाँच से एक जाएगा चार और इधर दस से तीन जाएगा तो सात। माइनस माइनस क्रॉस कर दो, y two is equal to seven forty four divided by six, कितना आएगा तो वाई टू बराबर छः इक्कन छः, बचेगा एक, हो जाएगा चौदह, छः दूना बारह, बचेगा दो, हो जाएगा चौबीस, छः चौक चौबीस, एक सौ चौबीस टन मेरा आंसर आ गया। यहाँ की वैल्यू कितनी आ गई, वन ट्वेंटी फोर टन्स मेरी वैल्यू हो गई। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है बच्चा, छोटा मत समझना। कैलकुलेशन भले इजी हो, ये फॉर्मूला बनाना कठिन होता है।
तो इसे आसान, इतना आसान मत समझना, है आसान, बहुत आसान है। अरे यार मेरे को पंद्रह नंबर चाहिए कि कठिन क्वेश्चन करके पंद्रह नंबर चाहिए? मिलते हैं अगर पंद्रह यहां से तो क्या बुराई है। उम्मीद है आपको बहुत ही सरलतापूर्वक ये समझ में आ गया होगा। और अगर समझ में आ गया हो ना तो लाइक और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना, और फटाफट शेयर पे जाओ ना, तुरंत शेयर कर दो अपने उन दोस्तों के साथ जो इस समय Statistical Methods को पढ़ रहे हैं अपने सिलेबस में। मिलेंगे अगले वीडियो में एक और बेहतरीन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।